नमस्कार किसान भाइयों, Maurya Channel पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको सितंबर मास में कौन सी सब्जी लगाएं, कौन सा अच्छा आपको पैसा देगा। किसान भाइयों, मैं इससे पहले अपील कर रहा हूं कि जो मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, जो मेरे चैनल पे नए जुड़े हैं, उन सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि मैं जितने भी वीडियो छोड़ूं आप सबके लिए तुरंत आपके मोबाइल फ़ोन फ़ोन पर पहुंच जाए। किसान भाइयों, आज मैं कौन सी सब्जी लगाना है और कैसे लगाना है, कितना खाद रहेगा, किसान भाइयों आपका कितना उसमें खर्चा बैठेगा, इस वीडियो में आपको जानकारी दूंगा। और कौन सी खेती है किसान भाइयों, मैं बता रहा हूं, आप इस महीने में गाजर की खेती कर सकते हैं। किसान भाइयों, गाजर की खेती में कोई दिक्कत नहीं आती है। तो पहले बात कर लेते हैं खेत की किस तरह से जुताई करें और कितनी खाद छोड़ना है और कौन सी बीज लगानी है किसान भाइयों, वो सब कंप्लीट जानकारी मैं आपको दूंगा। किसान भाइयों, मैं पहले बात कर लूँ खाद का। अगर आप एक बीघा गाजर लगाने जा रहे हो तो कम से कम आपको 30 या 35 किलो डीएपी का प्रयोग करना है। इसके बाद में आप 10 केजी उसमें मिला करके जो हमारी आती है पोटास की मात्रा कर सकते हैं। पोटास छोड़ने से आपकी गाजर में जो चमक रहती है वो ज़्यादा रहेगी। और उसके साथ में आप डब्लू का आप सल्फ़र मिला सकते हैं किसान भाइयों, वो आप लगभग तीन किलोग्राम आप मिला सकते हैं। इतना आप खाद छिड़काव करके और फिर कल्टीवेटर से आप दो तीन बार जुताई करवा करके और फिर किसान भाइयों पाटा लगा दीजिए। फिर अब मैं बात कर लूँ कि किस तरह से आपको बुआई करनी है। तो किसान भाइयों, आप छिड़काव करके और फावड़ा का सहारा लेकर के और नाली बीच से लगा सकते हैं। किसी भी इलाके में, किसी प्रदेश में अगर मशीन नहीं मिल रही है तो इस तरह से आप उसकी बुआई कर सकते हैं। अगर नाली पे रहेगी किसान भाइयों तो आपकी जो गाजर है वो लंबी निकलेगी। अगर जो शहर में, जो इलाके में अगर मशीन उपलब्ध है तो किसान भाइयों आप बीज मशीन द्वारा और मशीन द्वारा बुआई करवा सकते हैं। इसके बाद में वो मशीन नाली बनाती चली जाएगी और आपकी जो गाजर है वो बहुत अच्छा जर्मिनेशन होगा। और मैं आप सबको एक बात और बता दूं किसान भाइयों, अगर आपके पास अगर एक ट्रैली गोबर की खाद उपलब्ध है तो आप उसमें ज़रूर छोड़ दीजिए, क्योंकि जिस तरह कंपोस्ट खाद काम करता है फसलों के लिए, उतना अच्छा ये मेरी अंग्रेजी खाद उतना अच्छा नहीं रहती है किसान भाइयों। इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपके पास गोबर की खाद है तो आप ज़रूर छुड़वाइए उसमें खेतों में।
किसान भाइयों, अब मैं बीज की बात कर लूँ, जो मैं पिछली बार लगाया था वो लाइफ ग्रीन के नाम से आती है किसान भाइयों, वो आप लगा करके, क्योंकि उसमें रंग बहुत अच्छा रहता है, उसको लगाने से आपका जो गाजर की खेती है उसमें रंग अच्छा निकलेगा और मंडी ले जाते समय उसमें कोई विक्रेता की दिक्कत नहीं होगी, आपको बढ़िया और भरपूर रुपए मिल जाएंगे किसान भाइयों। अगर आप गाजर की खेती किसान भाइयों अगर सितंबर माह में लगा रहे हैं तो आपको बहुत अच्छा मुनाफा हो जाएगा। आपका लगभग सत्तर या अस्सी रुपये किलो आपकी गाजर निकल जाएगी। किसान भाइयों, इस चैनल पर आपको सही जानकारी मिलेगी और जब जो फसल लगती है जिस महीने में किसान भाइयों, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, तुरंत आपको उसकी जानकारी मिलेगी। जो किसान भाई नहीं जान पाते हैं कि कौन सी सब्जी किस महीने में लगाएं तब उसका रेट मिले, कोई किसान नहीं समझ पाता है, इसलिए मैं जानकारी दे रहा हूं किसान भाइयों। अगर वीडियो मेरी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना और शेयर भी कर देना। जो नए किसान रहते हैं उनको समझ में नहीं आता है किसान भाइयों कि कब मैं खेती करूं कि उससे मैं अच्छा मुनाफा कमा सकूं, इसलिए उनको समझ में नहीं आता है। किसान भाइयों, अब मैं बात कर लूं जो मेरे फसलों को जो नुकसान पहुंचाती है वो है खर खरपतवार। खरपतवार अगर आपके खेत में ज़्यादा हो रहे हैं या कम हो रहे हैं तब भी आप पेंडामेथलिन का प्रयोग करके और उसको छिड़काव करके आप एक लीटर लेके आइए किसान भाइयों। लगभग आप पचास लीटर पानी में घोल मिला करके और छिड़काव कर दीजिए। ये कहीं पर बॉन्ड के नाम से आती है, पेंडामैथलिन के नाम से आती है किसान भाइयों, उसको ला करके आप उसमें छिड़काव कर सकते हैं। इसलिए आपकी जो खरपतवार है वो नहीं जर्मिनेशन होने पाएगी और आपकी गाजर है वो अच्छी ग्रोथ करेगी। भाइयों, ये मेरी जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो ज़रूर एक लाइक करें, आप सबके लिए किसान भाइयों के लिए बनता है। और, और जो नए हैं मेरे किसान, उससे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, ताकि मैं सही समय पे जो सब्जी लगेगी खरीफ सीजन में या जो भी सीजन है, मैं आपको तुरंत जानकारी पहुंचाऊंगा। इसके लिए धन्यवाद।